नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Prediction Bhajan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में आपसे बात करने जा रहा हूं PSL 2022 के 10वें Match की Prediction के बारे में, जो भारतीय समय अनुसार शाम को 8 बजे से स्टार्ट होगा। दोस्तों यह Match Quetta Gladiators और Islamabad United के बीच में 3 फरवरी 2022 को कराची इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा। इस video में हम stadium, pitch report, weather, head to head और खिलाड़ियों के प्रदर्शन से इन दोनों टीमों का कंपैरिजन करेंगे। साथ ही में दोस्तों मैं मेरी पर्सनल Prediction भी आपको बताऊंगा और एक फैंटेसी टीम भी आपको दूंगा। दोस्तों बात कर लेते हैं इन दोनों टीमों के बारे में। तो दोस्तों पहले बात करते हैं Quetta Gladiators के बारे में। दोस्तों इनकी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन टीम हो सकती है Ehsan Ali, Will Samad, Ben Duckett, Sarfaraz Ahmed, Iftikhar Ahmed इनके बैट्समैन है। मोहम्मद नवाज, सोहेल तनवीर, जेम्स फॉकनर इनके ऑलराउंडर प्लेयर है। आसिर कुरैशी, मोहम्मद हुसैन, नसीम शाह इनके बॉलर है, जो दोस्तों काफ़ी मजबूत स्थिति में है। दोस्तों अगर बात करें इनके लास्ट Match परफॉर्मेंस के बारे में, दोस्तों बेन डकेट ने सैंतालीस रन की पारी खेली थी। साथ में दोस्तों इफ्तिखार अहमद ने भी तीस रन बनाए थे और दोस्तों मोहम्मद हुसैन ने दो विकेट लिए थे। दोस्तों अपना लास्ट Match हार करा रहे हैं छह रन से। दोस्तों बात करते हैं इनके अपोनेंट टीम Islamabad United के बारे में। दोस्तों अपना लास्ट Match हार करा रहे हैं बीस रन से और इनकी expected playing eleven team Alex Hales, Paul Stirling, Rahmanullah Gurbaz, Mujeeb Ur Khan, Azam Khan इनके बैट्समैन है। शादाब खान, आसिफ अली, फहीम अशरफ इनके ऑलराउंडर प्लेयर है। मोहम्मद वसीम जूनियर, हसन अली, मर्चेंट डिलोंग इनके बॉलर है, जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। दोस्तों अगर बात करें इनके लास्ट Match परफॉर्मेंस के बारे में, दोस्तों कप्तान शादाब खान ने इक्यानवे रन की पारी खेली थी। दोस्तों बढ़िया परफॉर्मेंस किया था और दोस्तों बॉलिंग में भी बढ़िया बॉलिंग की थी। दोस्तों विकेट तो मिला नहीं था, लेकिन दोस्तों रन ज्यादा दिए नहीं थे। बाकी दोस्तों सभी गेंदबाजों ने भर भर के रन लुटाए थे। दोस्तों अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में टोटल ओवरऑल तेरह Match खेले गए, जिनमें से दोस्तों Quetta Gladiators ने सात मैचों में जीत दर्ज की है, जबकि दोस्तों Islamabad United ने छह Match जीते हैं। दोस्तों Quetta Gladiators का एक सौ नब्बे रन का हाईएस्ट स्कोर है Islamabad United के खिलाफ, जबकि दोस्तों Islamabad United का एक सौ सत्तासी रन का हाईएस्ट स्कोर है Quetta Gladiators के खिलाफ। दोस्तों Quetta Gladiators का एक सौ अट्ठारह रन का लोएस्ट स्कोर है Islamabad United के खिलाफ, जबकि दोस्तों Islamabad United का एक सौ सत्रह रन का लोएस्ट स्कोर है Quetta Gladiators के खिलाफ। दोस्तों Quetta Gladiators ने सात में से एक Match पहले बैटिंग करते हुए जीते हैं, जबकि दोस्तों छह Match बाद में बैटिंग करते हुए जीते हैं। और दोस्तों Islamabad United ने छह में से एक Match पहले बैटिंग करते हुए जीते हैं, जबकि दोस्तों पांच Match बाद में बैटिंग करते हुए जीते हैं। दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट ईयर दो Match खेले गए थे, जिनमें से दोस्तों दोनों ही मैचों को Islamabad United ने जीते थे। और दोस्तों Quetta Gladiators अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से चार मैचों में हार करा रहे हैं, जबकि दोस्तों एक Match में जीत करा रहे हैं। और दोस्तों Islamabad United अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से तीन मैचों में हार करा रहे हैं।
जबकि दोस्तों दो मैचों में जीत करा रहे हैं। और दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए लास्ट पांच मैचों में से Quetta Gladiators ने तीन मैचों में जीत दर्ज की है, जबकि दोस्तों Islamabad United ने दो मैचों में जीत दर्ज की है। और दोस्तों Islamabad United ने वो दो मैच लास्ट ईयर ही जीते थे। दोस्तों यह Match कराची इंटरनेशनल स्टेडियम में होने वाला है। यहाँ पर बॉलरों को अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर बॉलरों की धुलाई भी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ग्राउंड छोटा है, इसलिए दोस्तों यहाँ का हाई स्कोरिंग Match होते हैं। और दोस्तों यहाँ पर अधिकतर हाई स्कोरिंग ही Match होते हैं। और दोस्तों ये दोनों टीमों का परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा, तो दोनों टीमें काफी मजबूत स्थिति में नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों इस Match में भी हाई स्कोरिंग Match ही होगा। दोस्तों यहाँ पर जो भी टीम ठोस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बाद में खेलने वाली टीम के जीतने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी तक टोटल ओवरऑल बयालीस Match खेले गए, जिनमें से दोस्तों पहले बैटिंग करने वाली टीम ने ग्यारह Match जीते हैं, जबकि दोस्तों बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर इकतीस मैचों में जीत दर्ज की है। और दोस्तों यहाँ पर एक भी Match टाई नहीं हुआ। दोस्तों यहाँ का एवरेज स्कोर एक सौ अड़सठ रन का है और दोस्तों यहाँ का हाईएस्ट स्कोर Islamabad United का है, जो कि दोस्तों दो सौ अड़तीस रन पर तीन विकेट का है। और दोस्तों यहाँ का लोएस्ट स्कोर एक सौ तेरह रन पर दस विकेट का है, जो कि दोस्तों कराची किंग्स का ही है। दोस्तों यहाँ का स्कोर पैटर्न है एक सौ पचास के नीचे बारह बार, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में नौ बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में दोस्तों यहाँ पर नौ बार स्कोर रहा है, जबकि दोस्तों एक सौ नब्बे प्लस यहाँ पर बारह बार स्कोर गया है। दोस्तों Quetta Gladiators ने अभी तक इस स्टेडियम में तेरह Match खेले, जिनमें से दोस्तों छह मैचों में इनको जीत मिली है, जबकि दोस्तों सात मैचों में इनको हार झेलनी पड़ी है। और दोस्तों Islamabad United ने अभी तक इस स्टेडियम में बारह Match खेले हैं, जिनमें से दोस्तों सात मैचों में इनको जीत मिली है, जबकि दोस्तों पांच मैचों में इनको हार झेलनी पड़ी है। तो अगर आप फैंटेसी टीम बना रहे हो तो दोस्तों आज की इस टीम में आप बल्लेबाजों को ज्यादा रख सकते हो, क्योंकि दोस्तों बल्लेबाजों को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा इस स्टेडियम में। और दोस्तों अगर आप मेरे से ही फैंटेसी टीम लेना चाहते हो तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों वहां पर मैं आपको क्रिकेट से रिलेटेड प्रत्येक अपडेट देता रहता हूं, साथ ही में दोस्तों वहां पर मैं आपको ठोस Prediction भी देता हूं। और दोस्तों आज तक मैंने वीडियो में ठोस Prediction नहीं दी, सारे ठोस हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही आते हैं। साथ ही में दोस्तों वहां पर मैं आपको प्रत्येक Match की ठोस होने के बाद में फैंटेसी टीम देता हूं। और दोस्तों आपको पता है यार हमारी वीडियो Match से चौबीस घंटे पहले आती है, तो दोस्तों अगर कुछ भी चेंज करना पड़ता है, कुछ भी टीमों में चेंज होता है, और दोस्तों आपको पता है यार अभी कुछ भी चेंज हो सकता है, क्योंकि दोस्तों कोविड उन्नीस का टाइम चल रहा है, तो इस वजह से दोस्तों जो भी अपडेट हमें देना होता है और दोस्तों अगर Prediction चेंज करनी पड़ती है तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर ही बताते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लेना। और दोस्तों वहां पर मैं आपको स्पेशली आज के Match के लिए आपको स्पेशली टीम दूंगा फैंटेसी, तो ज्वाइन जरूर कर लेना। दोस्तों बात करते हैं यार Match Prediction के बारे में। दोस्तों आपको पता है यार इन दोनों टीमों का परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, दोनों टीमें काफी मजबूत स्थिति में नजर आ रहे हैं। दोस्तों दोनों टीमें अपने लास्ट Match में ठोस जीते थे, लेकिन दोस्तों Match हार करा रहे हैं। हालांकि दोस्तों कराची इंटरनेशनल स्टेडियम में ऐसा होता नहीं है कि जो टीम ठोस जीत गई वो Match हार जाए, लेकिन दोस्तों ये दोनों टीमें ठोस जीत कर Match हार करा रहे हैं। और दोस्तों Quetta Gladiators ने अभी तक इस सीजन में तीन Match खेले, जिनमें से एक Match में जीत दर्ज की, दो मैचों में इनको हार झेलनी पड़ी है।
पॉइंट टेबल में टॉप थ्री पर इनका स्थान है, जबकि दोस्तों Islamabad United ने अभी तक इस सीजन में दो Match खेले हैं, जिनमें से दोस्तों एक Match में इनको जीत मिली है, जबकि दोस्तों एक Match में इनको हार झेलनी पड़ी है और पॉइंट टेबल में टॉप टू पर इनका स्थान है। अगर दोस्तों बात की जाए गूगल की Prediction के बारे में तो दोस्तों गूगल की Prediction के अनुसार दोनों ही टीमें इस Match को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जीत सकती है। लेकिन दोस्तों अगर बात की जाए मेरी पर्सनल Prediction के बारे में, दोस्तों मेरी पर्सनल Prediction के अनुसार इस Match को Islamabad United ही जीत सकती है। दोस्तों आप आपकी पर्सनल Prediction मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। और दोस्तों आपको पता है यार क्रिकेट एक अनिश्चितता का खेल है, यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो किसी चीज़ की कोई गारंटी नहीं है। साथ में दोस्तों अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लेना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों आज मैंने आपसे बात की PSL 2022 के दसवें Match की Prediction के बारे में। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में दोस्तों बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे दोस्तों हम जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आएगा। दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूले। दोस्तों हम आपसे मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।